हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका YouTube channel Nitesh Education27 पर। फ्रेंड्स, जैसा कि लास्ट क्लास में हम लोग इमोशंस टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे, PGT psychology की तैयारी जो हम लोग कर रहे थे, तो इसमें हम लोग संवेग का स्वरूप एवं सिद्धांत, संवेग में शारीरिक परिवर्तन, ये सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं। अब आज की जो क्लास है इमोशंस की लास्ट क्लास है, उसमें हम लोग पढ़ेंगे जो, जैसा कि मैं लास्ट क्लास में भी कहता आ रहा हूँ कि संवेग लगभग 90% कंप्लीट कर लिया हम लोगों ने, बाकी का जो बचा कुछ 10% है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे संवेग को कैसे मापते हैं, यानी संवेग की माप कैसे करते हैं, संवेग का क्या, ब्रेन का क्या रोल है संवेग में, फिजियोलॉजिकल कारक क्या है यानी दैहिक कारक क्या है, और जो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम है, जो CNS है, उस वो कैसे रिलेटेड है हमारा संवेग से। साथ ही साथ हम यहाँ डिस्कस करेंगे कि संवेग और जो हमारा कह लीजिए अभिप्रेरणा है उसका क्या संबंध है, और साथ ही साथ यहाँ डिस्कस करेंगे कि संवेग और संज्ञान में क्या संबंध है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने लास्ट की क्लासेस नहीं देखी हैं संवेग की तो चैनल में पर प्लेलिस्ट पड़ी हुई है और आई बटन पर भी लिंक है चैनल की प्लेलिस्ट का कंटेंट का, तो वहाँ से जाकर भी आप देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे संवेग की माप और विधि क्या है, यानी कि संवेग को हम कैसे मेज़र करते हैं। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, एक जो मेथड है गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स। ठीक है, गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स, हाँ आप क्लियर होगा। ठीक है, तो देखिए गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स जो एक मेथड है वो संवेग को मापने की एक विधि है। और सबसे पहले तो यहाँ से इम्पोर्टेंट टॉपिक ये बन जाता है कि GSR का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है कि GSR का फुल फॉर्म क्या है। तो GSR का फुल फॉर्म जो है गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स है। ठीक है, अब आगे देखते हैं क्या है। विगोरेक्स तथा फेरे नामक फ्रेंच मनोवैज्ञानिक ने सबसे पहले पहल 1888 में यह बतलाया कि व्यक्ति के त्वचा में कुछ वैद्युत संचरण यानी इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस का गुण होता है, जिसे उन लोगों ने विशेष रूप से मापने की कोशिश की। ठीक है, किसने बताया? विगोरक्स और फेरे नामक फ्रेंच वैज्ञानिक ने। अब देखिए आगे इन्होंने क्या बताया कि जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस है, वैद्युत संचरण की जो यह प्रक्रिया है, मूल रूप से पसीना ग्रंथि के कार्यों द्वारा निर्धारित होती है। देखिए GSR का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यही है कि जो व्यक्ति में विद्युत संचरण की प्रक्रिया है मूल रूप से पसीना ग्रंथि के कार्यों द्वारा निर्धारित होती है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है पेपर में कि जो विद्युत संचरण की प्रक्रिया है मनुष्यों में संवेग को लेकर, वो किस ग्रंथि के द्वारा निर्धारित होती है? तो स्वेट ग्लैंड या पसीना ग्रंथि के कार्यों द्वारा निर्धारित होती है। आगे देखिए क्या है, त्वचा के विद्युत संचरण की इस प्रक्रिया को गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स और GSR या साइकोगैल्वेनिक रिस्पॉन्स PGR कहा जाता है। देखिए GSR को PGR भी कहते हैं और PGR का फुल फॉर्म है साइकोगैल्वेनिक रिस्पॉन्स। ठीक है, अब आगे अगर हम बात करें तो इन लोगों ने क्या बताया कि विद्युत संचरण में घट बढ़ की प्रक्रिया तेज हो जाती है। कैसे तेज हो जाती है? इमोशनल एक्साइटमेंट के दौरान। ठीक है, बाद में इन्होंने क्या कहा, यंग ने कहा कि GSR का सीधा संबंध दमित सांवेगिक अनुभवों यानी रिप्रेस्ड इमोशनल एक्सपीरियंसेस से होता है। अतः GSR की मात्रा को मापकर हम आसानी से संवेग की स्थिति का अंदाज़ा लगा सकते हैं। ठीक है, अब आगे अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, आजकल कुछ मनोवैज्ञानिकों ने यह भी दिखला दिया है कि त्वचा के विद्युत संचरण द्वारा व्यक्ति के सिर्फ सांवेगिक स्थिति को ही नहीं बल्कि उसकी क्रियाशीलता के स्तर की भी माप होती है, है ना। अतः GSR के आधार पर संवेग को मापना अधिक अर्थपूर्ण नहीं है, ये बताया। अब देखिए दूसरा हम कैसे माप सकते हैं इमोशंस को, रक्तचाप में परिवर्तन का अध्ययन करके। ठीक है, इमोशन की माप हम लोग और दूसरी क्या तरीका है, रक्तचाप में परिवर्तन की माप को देखकर। तो देखिए ब्लड प्रेशर के द्वारा कैसे हम लोग मेज़र करते हैं, व्यक्ति के रक्तचाप में हुए परिवर्तन के आधार पर भी संवेग को मापा जा सकता है। प्रायः सभी संवेग में ब्लड प्रेशर में चेंजेस होते हैं, अर्थात बीपी जो है हाई या लो हो जाता है। तो मनोवैज्ञानिकों ने अपने प्रयोगों के आधार पर क्या दिखलाया है कि क्रोध तथा हर्ष की स्थिति में व्यक्ति का बीपी बढ़ जाता है। देखिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्रोध तथा हर्ष की स्थिति में व्यक्ति का रक्तचाप बढ़ता है या घटता है। तो अगर व्यक्ति एंगर है या हर्ष, खुशी है, हर्ष है, तो उसका रक्तचाप बढ़ जाता है, परंतु भय की स्थिति में रक्तचाप में हल्की कमी हो जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूँ। देखिए ये वाला आपका जो है क्रोध तथा हर्ष की स्थिति में रक्तचाप में क्या है, बढ़ जाता है, परंतु भय की स्थिति में हल्की कमी हो जाती है। और अगर हम डिप्रेशन की बात करें तो डिप्रेशन में भी बीपी लो हो जाता है, यानी फियर एंड डिप्रेशन में बीपी लो हो जाता है और एंगर तथा हर्ष में हाई हो जाता है। तो अतः रक्तचाप में वृद्धि या कमी द्वारा संवेग की स्थिति समझी जाती है। इसी तरीके से अगर हम बात करें लाई डिटेक्टर टेस्ट जो होता है उसमें अगर हम बात करें, देखिए क्या होता है, मनोवैज्ञानिकों ने झूठ बोलने के दौरान उत्पन्न संवेगी स्थिति की माप भी ब्लड प्रेशर में हुए परिवर्तनों के आधार पर किया है। देखिए होता क्या है, जब व्यक्ति सच न बोलकर झूठ बोलता है तो उसमें एक विशेष इमोशनल स्टेट उत्पन्न होता है जिससे उसका बीपी बढ़ जाता है।
जो कि एक विशेष यंत्र लाइट डिटेक्टर या पॉलीग्राफ, जिसे हम पॉलीग्राफ भी कहते हैं, उसके द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है। यानी सिंपल सा ये समझिए, जब व्यक्ति झूठ बोलता है तो उसका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और इसे पॉलीग्राफ या लाइट डिटेक्टर के द्वारा जो है रिकॉर्ड कर लिया जाता है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से देखिए ये बन गया, लाइट डिटेक्टर को और हम किस नाम से जानते हैं, पॉलीग्राफ के नाम से भी जानते हैं, और ठीक है। और इसका यूज़ किस लिए किया जाता है, संवेगों की माप के लिए, और व्यक्ति झूठ तो नहीं बोल रहा है, सच का पता लगाने के लिए, ठीक है। कुछ लाइट डिटेक्टर ऐसे भी होते हैं जो GSR तथा श्वसन की गति में हुए परिवर्तन के आधार पर भी झूठ बोलने के दौरान हुए इमोशनल स्टेट का मापन कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, नॉर्मली ब्लड प्रेशर के आधार पर जो हम मेज़रमेंट करते हैं इमोशन का, वो हर कंडीशन में सही नहीं है। अब मान लीजिए कोई इंसान ऐसा है जिसका बीपी हमेशा हाई होता है, तो उस केस में क्या है कि यह मेथड फेल हो जाता है, ठीक है। यानी कि ये जो इमोशंस को मापने का बीपी वाला मेथड है या तरीका है, ये यूनिवर्सल नहीं है, ये केवल उन लोगों के लिए ज़्यादा सही है जिनका जो बीपी है नॉर्मल स्टेट में रहता है। मान लीजिए ऐसा इंसान जो इसका बीपी ही हमेशा हाई रहता हो, तो उसकी इमोशंस कैसे पता चलेंगे, क्योंकि उसके बीपी तो हाई होना उसकी एक तरीके से कह लीजिए समस्या है। अब तीसरी विधि क्या है मापने की इमोशंस को, तीसरी विधि है रेटिंग स्केल। रेटिंग स्केल के बारे में पढ़ भी चुका हूँ, पढ़ा भी चुका हूँ, ठीक है। रेटिंग स्केल में देखिए क्या है, इससे पहले जो ऊपर के दोनों मेथड हम लोगों ने पढ़े, GSR और ब्लड प्रेशर के द्वारा मेज़र करना, उसमें क्या है, ये दोनों विधियां जिनके सहारे संवेग की माप होती है, इनका आधार क्या था, फिजियोलॉजिकल था। अब जो रेटिंग स्केल है इसमें क्या है, मनोवैज्ञानिकों ने संवेग को मापने की कुछ मनोवैज्ञानिक विधियों का भी प्रतिपादन किया है। ये एक मनोवैज्ञानिक विधि है और इस विधि में किसी व्यक्ति के संवेग को उसके दोस्तों या परिचितों द्वारा दिए हुए मापनी पर रेट कराया जाता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए एक कुछ आइटम्स हैं रेटिंग स्केल पर, जैसे क्रोध है, भय है, प्यार है, डाह है, इसको जो है रेटिंग दे दी गई। क्रोध है तो क्रोध के लिए रेटिंग 3 दे दी गई है, मतलब माफ़ कीजिएगा, क्रोध है, क्रोध अगर किसी व्यक्ति में अधिक होगा तो उसे 3 रेटिंग दी जाएगी, साधारण होगा तो 2 रेटिंग दी जाएगी और कम होगा तो 1 रेटिंग दी जाएगी। तो एक तरीके का ये रेटिंग स्केल है जिसके आधार पर हम लोग संवेग की माप कर सकते हैं। अब आगे अगर हम बात करें चौथा जो तरीका है, चौथा तरीका है आपका ऑब्जर्वेशन मेथड। ऑब्जर्वेशन मेथड हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, तो एक बार आप जाकर प्रीवियस क्लास देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो साइको एनालिटिक मेथड है उसको मैं बता रहा हूँ। साइको एनालिटिक विधि का प्रयोग मूलतः वयस्कों के संवेग के मापन में होता है। हम लोग किसका मापन के लिए, किसके संवेग को मापने के लिए साइको एनालिटिक मेथड यूज़ करते हैं?
एडल्ट के इमोशंस को, है ना। इस विधि का प्रतिपादन किसने किया था? सिगमंड फ्रायड ने किया था। इस विधि में क्या होता है, व्यक्ति को स्वतंत्र रूप से किसी भी चीज़ के बारे में बिना किसी हिचकिचाहट के बातचीत करने के लिए कहा जाता है और ऐसा देखा गया है कि इस बातचीत के दौरान व्यक्ति अपनी सांवेगिक स्थिति के बारे में धीरे धीरे बातचीत करना प्रारंभ कर देता है, ठीक है। और इसके आधार पर जो है मनोविश्लेषक जो होते हैं संवेग के बारे में अंदाज़ा लगा लेते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है आपका, देखिए नेक्स्ट मेथड है संवेग को मापने का प्रश्नावली मेथड या क्वेश्चनियर मेथड। इसको भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ लास्ट क्लास में, जब हम लोग मेथड्स ऑफ साइकोलॉजी की बात कर रहे थे, टॉपिक पढ़ रहे थे, तो उसमें मैंने जो है इसको भी डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो क्वेश्चनियर मेथड जो है एक बार आप प्रीवियस क्लास जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर टाइम कम समय में पूरे टॉपिक ख़त्म करना है, इसलिए मैं इन चीज़ों को दोबारा रिपीट नहीं कर रहा हूँ, आप भी समझने की कोशिश कीजिए और प्रीवियस क्लास को जाकर एक बार देख सकते हैं कि क्वेश्चनियर मेथड क्या है। अब अगर हम बात करें तो ये था मेजरमेंट ऑफ इमोशन ख़त्म हुआ, यानी संवेग की माप कैसे करेंगे वो ख़त्म हो गया। अब यहाँ पर एक टॉपिक आता है कि relation between motivation and emotion, यानी अभिप्रेरणा तथा संवेग में क्या संबंध है। तो मोटिवेशन टॉपिक भी हम लोग जस्ट अभी पढ़ के ही आए हैं संवेग से पहले। तो अगर आपका मोटिवेशन टॉपिक छूट गया है या नहीं समझ में आया है या आप लोगों को किसी कारणवश छूट गया है तो प्रीवियस क्लास पर जो है प्लेलिस्ट में जाकर आप उसको भी पढ़ सकते हैं। अब देखिए मोटिवेशन और इमोशन में क्या संबंध है, तो अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, अभिप्रेरणा तथा संवेग दोनों ही मानसिक अवस्थाओं में व्यक्ति क्या होता है, सक्रिय रहता है, भाई एक्टिव रहता है, चाहे इमोशन हो चाहे मोटिवेशन हो, और व्यवहार करता है, क्योंकि इन दोनों अवस्थाओं में व्यक्ति का व्यवहार जो होता है किसी लक्ष्य की ओर निर्देशित होता है, ठीक है। यानी इमोशन और मोटिवेशन में देखिए समानता क्या है ये पूछा जा सकता है। तो इन दोनों ही अवस्थाओं में व्यक्ति क्या होता है, सक्रिय होता है और गोल डायरेक्टेड बिहेवियर करता है, ये तो इसमें समानता होगी। अब दोनों में भिन्नता क्या है इसको देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहली भिन्नता है संवेग की स्थिति में व्यक्ति अपने फीलिंग पर अधिक जोर डालता है, ठीक है। जब व्यक्ति इमोशनल होता है तो वो अपनी फीलिंग्स पर अधिक जोर डालता है तथा लक्ष्य की ओर पहुंचने पर कम बल डालता है। दूसरे शब्दों में हम कहें तो संवेग में भाव पक्ष अधिक महत्वपूर्ण होता है तथा लक्ष्य की प्राप्ति की ओर वाला व्यवहार उतना अधिक महत्वपूर्ण नहीं होता है। देखिए संवेग में क्या होता है, फीलिंग्स स्ट्रांग होती हैं, गोल जो है वीक होता है, ऐसे समझिए। लेकिन मोटिवेशन में क्या होता है, मोटिवेशन में ठीक उल्टा होता है। मोटिवेशन में फीलिंग जो है सेकेंडरी होती है, लेकिन जो गोल होता है प्राइमरी होता है, ठीक है। यानी कि मोटिवेशन में व्यक्ति जल्द से जल्द अपनी लक्ष्य की ओर पहुंचने की कोशिश करता है और लक्ष्य जो है व्यवहार प्रधान होता है, व्यवहार जो है लक्ष्य प्रधान होता है, क्योंकि व्यक्ति ऐसे व्यवहार को ही अधिक महत्वपूर्ण समझता है। जैसे मान लीजिए यदि कोई व्यक्ति भूखा है तो वह जल्द से जल्द भोजन की ओर पहुंचने की कोशिश करेगा, ना कि उससे उत्पन्न भाव दुखद पर ध्यान देगा। देखिए आपको भूख लगी है तो आपको खाना नहीं मिलता तो आपको दुख लगता है, लेकिन अगर खाना आपको मिल गया तो आप तृप्त हो जाते हैं। नेक्स्ट है, अगर हम बात करें तो दूसरा पॉइंट है इसमें, संवेग में बाह्य उद्दीपक महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, संवेग में क्या होता है, जो बाह्य उद्दीपक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, जबकि अभिप्रेरणा में क्या होता है, इंटरनल स्टिमुलस महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, देखिए ये ध्यान से समझिएगा, इमोशन में एक्सटर्नल स्टिमुलस जो है इम्पोर्टेंट होता है, जबकि मोटिवेशन में इंटरनल स्टिमुलस इम्पोर्टेंट होता है। प्रायः संवेग किसी न किसी बाह्य उद्दीपक की स्थिति में क्या होते हैं, बाह्य उद्दीपक की उपस्थिति में होता है। ठीक है, इमोशन क्या होता है, एक्सटर्नल स्टिमुलस आता है। जैसे उदाहरण मान लीजिए, जब व्यक्ति सांप देखता है तो डर जाता है तथा अपने मित्र को देखता है तो खुश होता है। यानी अगर सांप नहीं होता, यानी एक्सटर्नल स्टिमुलस नहीं होता, तो व्यक्ति में डर का संवेग उत्पन्न नहीं होता। उसी तरह से यदि व्यक्ति अपने मित्र को नहीं देखता तो खुश नहीं होता। लेकिन अभिप्रेरण में क्या होता है, अभिप्रेरण के लिए किसी बाह्य उद्दीपक की नहीं बल्कि शरीर के भीतर हुए कुछ परिवर्तन, जिन्हें आंतरिक उद्दीपक कहा जाता है, ही अधिक महत्वपूर्ण होता है। जैसे मान लीजिए जब आपको पानी की कमी हो जाती है शरीर में तो इससे आपको प्यास लगती है, ना कि बाहर में जल देखकर प्यास लगती है। यानी जल को देखकर आपको प्यास नहीं लगती, जब आपके शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो आपको प्यास लगती है। इसी तरीके से जब आपके अंदर ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है तब आपको भूख लगती है, ना कि खाना देखकर भूख लगती है। ठीक है, खाना देखकर ज़रूरी नहीं कि भूख लग जाए। तो इससे क्या पता चला कि इमोशंस के लिए एक्सटर्नल स्टिमुलस इम्पॉर्टेंट है और अभिप्रेरणा के लिए इंटरनल स्टिमुलस इम्पॉर्टेंट है। अब देखिए क्या है, संवेग में स्पष्ट शारीरिक परिवर्तन होते हैं जिन्हें देखकर कोई भी व्यक्ति आसानी से समझ सकता है कि व्यक्ति क्रोध में है या डरा हुआ है या उसमें क्या संवेग हो रहा है। परंतु अभिप्रेरणा में शारीरिक परिवर्तन तो होता अवश्य है, परंतु वह इतना स्पष्ट नहीं होता है कि उसके आधार पर हम यह कह सकते हैं कि व्यक्ति में अमुक अभिप्रेरक है। ठीक है, एक भूखा व्यक्ति बाहर से कोई ऐसा व्यवहार नहीं करता है जिसे देखकर यह कहा जा सकता है कि वह भूखा है, परंतु एक क्रोधित व्यक्ति के व्यवहार को देखकर आसानी से यह समझा जा सकता है कि व्यक्ति क्रोध में है। इस तरह से संवेग और अभिप्रेरण में समानता होते हुए भी कुछ विशेषताएं थीं जिसे मैंने आपके सामने डिस्कस कर लिया है। अब बढ़ते हैं अगला पॉइंट जो है, यहाँ हम देखेंगे संवेग का दैहिक सहसंबद्धता क्या है, यानी फिजियोलॉजिकल कोरिलेशन ऑफ इमोशंस क्या है। तो देखिए अगर हम बात करें तो संवेग की अवस्था में व्यक्ति में महत्वपूर्ण शारीरिक सहसंबद्धता या परिवर्तन होते हैं। इसे हम लोग दो भागों में बांटकर अध्ययन करेंगे। सबसे पहला एक्सटर्नल बॉडली चेंजेस क्या होते हैं, यानी संवेग की अवस्था में जो है बाह्य शारीरिक परिवर्तन क्या होते हैं, एक ये, और दूसरा है आंतरिक शारीरिक परिवर्तन क्या होते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें बाह्य शारीरिक परिवर्तन की, तो इसमें देखिए क्या है, संवेग में होने वाला बाह्य शारीरिक परिवर्तन से तात्पर्य वैसे परिवर्तनों से है जो स्पष्ट रूप से व्यक्ति द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है, जैसे हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। जैसे क्रोध की अवस्था में व्यक्ति का चेहरा लाल हो जाता है, होठ कांपने लगते हैं, आंखें बड़ा बड़ा कर वह बोलता है, आदि आदि। यानी भय के संवेग की अवस्था में व्यक्ति का चेहरा सूखा नजर आता है तथा वह परिस्थिति से भाग खड़ा होता है, यानी फाइट और फ्लाइट। क्योंकि ये सभी शारीरिक परिवर्तन ऐसे होते हैं जिसे जो है जिन्हें कोई भी व्यक्ति आसानी से देख सकता है, अतः इस तरह के शारीरिक परिवर्तनों को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सटर्नल बॉडीली चेंजेस। अब देखिए कौन कौन से एक्सटर्नल बॉडीली चेंजेस हैं, तो सबसे पहला है आनंद चेंजेस इन फेशियल एक्सप्रेशन, यानी कि जो व्यक्ति है बाहर से कैसे पता चलता है, उसके चेहरे के हाव भाव बदल जाते हैं। जाहिर सी बात है, आप लोगों ने देखा होगा कि आप सामने वाले के चेहरा ऑब्जर्व करके ही, जैसे मान लीजिए आपका बहुत खास फ्रेंड है कोई, आप सुबह सुबह उससे मिले तो मान लीजिए उसका मुंह उतरा हुआ है, तो आप समझ जाते हैं कोई ना कोई बात हुई है। यानी कि चेहरा देखकर हम समझ जाते हैं कि व्यक्ति खुश है या उदास है या आश्चर्यचकित है, सरप्राइज है या डरा हुआ है या गुस्सा है या डिसगस्ट, घृणा का भाव लिए हुए है मन में। तो एक तरीका ये है संवेग को पहचानने की, आनन अभिव्यक्ति के रूप में, यानी फेशियल एक्सप्रेशन के द्वारा, ठीक है। तो जैसे एक मनोवैज्ञानिक हैं स्क्लोजवर्ग, है ना, स्क्लोजवर्ग, ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि संवेग में जो फेशियल एक्सप्रेशंस हैं उसके तीन पहलू हैं। संवेग में जो फेशियल एक्सप्रेशंस हैं उसके तीन पहलू हैं। पहला वो बताते हैं सुखद और दुखद, दूसरा बताते हैं वो अवधान और तिरस्कार, अवधान और तिरस्कार। तीसरा वो बताते हैं नींद और तनाव। यानी चेहरे से ये इन तीनों पहलुओं का पता लगाया जा सकता है, ठीक है। जैसे ये कहते हैं कि जब व्यक्ति सुखद संवेग में होता है तो व्यक्ति के जो दोनों होंठ होते हैं खुले होते हैं, ध्यान से समझिएगा। जब व्यक्ति सुखी होता है या खुश है कह लीजिए, तो व्यक्ति के दोनों लिप्स जो हैं, दोनों होंठ खुले होते हैं, ओपन होते हैं, ठीक है। नाक की छेद का फैलाव अधिक होता है, नाक की छेद का फैलाव अधिक होता है, ठीक है। और दुख, जब व्यक्ति दुखी होता है तो दोनों होंठ उसके जो हैं क्लोज हो जाते हैं तथा उसका चेहरा सूखा नजर आता है, ठीक है।
अवधान, जब व्यक्ति अवधान की स्थिति में होता है तो व्यक्ति की आइज़ पूरी ओपन होती हैं, ठीक है, तथा एक निश्चित दिशा में होती हैं, और उसके नाक का छिद्र भी जो है फैल जाता है और मुंह उसका खुला होता है, माउथ उसका ओपन होता है। तिरस्कार की स्थिति में व्यक्ति में क्या होता है, आंखें आधी बंद होती हैं, ठीक है, दोनों होंठ सटे हुए होते हैं, नाक का छिद्र जो है सिकुड़ जाता है। ये कब होता है? तिरस्कार की स्थिति में, ठीक है। अब आगे अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, आगे अगर हम बात करें तो नींद की अवस्था में क्या होता है, प्रायः आंखें जो हैं जब व्यक्ति सो रहा होता है तो उसकी आंखें जो हैं बंद हो जाती हैं, दोनों होंठ सटे हुए तथा व्यक्ति के गाल तथा होंठ में हल्का फैलाव नजर आता है, ठीक है। और जब व्यक्ति टेंशन की अवस्था में होता है तो उसकी माथे पर जो है हॉरिजॉन्टल या समानांतर लकीरें दिखलाई पड़ती हैं। तो ये जो है फेशियल एक्सप्रेशंस हैं। लेकिन फेशियल एक्सप्रेशन के आधार पर हम ये नहीं कह सकते कि व्यक्ति के अंदर जो है एक पर्टिकुलर इमोशंस है। क्यों? क्योंकि कभी कभी व्यक्ति क्या है झूठ मूठ का नाटक करने लगता है। यानी कि मान लीजिए आप किसी इंसान से बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं, लेकिन फिर भी आप उससे हंस खेल बतिया रहे होते हैं, आप अपने इमोशंस को छुपा ले जाते हैं। तो एक तो ये है। अब दूसरा जो तरीका है इसमें है शारीरिक मुद्रा में परिवर्तन। शारीरिक मुद्रा में परिवर्तन का मतलब जैसे मान लीजिए व्यक्ति दुखी है तो दुख की अवस्था में क्या है, उसका शरीर कुछ झुका हुआ होता है। यानी जब व्यक्ति दुखी होता है तो दुख की अवस्था में उसका शरीर जो है कुछ झुका हुआ होता है, और क्रोध में उसका शरीर क्या है, अकड़ा हुआ और तना हुआ दिखाई देता है, ठीक है। तो ये है शारीरिक मुद्रा के आधार पर। दूसरा है स्वर अभिव्यक्ति में परिवर्तन, यानी चेंजेस इन वोकल एक्सप्रेशंस, यानी कि आवाज़ के आधार पे भी हम लोग जो है इमोशंस का पता लगा लेते हैं। जैसे मान लीजिए क्या है संवेग, यदि कोई व्यक्ति है ना थोड़ी दूर पर जोर जोर से बोलता हुआ सुना जाता है तो हम क्या अंदाज़ा लगाते हैं कि व्यक्ति जो है गुस्सा है, ठीक है, क्रोधित है। व्यक्ति की आवाज़ में क्या है, तीव्रता होगी, बोलने का ढंग, स्वर विराम तथा स्वर आराम आदि के आधार पर हम अभिव्यक्त संवेग का अंदाज़ा लगा लेते हैं। अब नेक्स्ट है आपका दूसरा जो है आपका ये टॉपिक, ये वाला ख़त्म हो गया। अब हम आंतरिक शारीरिक परिवर्तन के आधार पर देखेंगे। तो इंटरनल बॉडली चेंजेस के आधार पर अगर हम बात करें तो देखिए कैसे हम संवेग में को पहचानते हैं। तो संवेग की स्थिति में बाह्य शारीरिक परिवर्तन के अलावा व्यक्ति के शरीर के भीतर भी कुछ परिवर्तन होते हैं। क्या क्या परिवर्तन होते हैं? सबसे पहला जो है रक्तचाप में परिवर्तन हो जाता है। ये जस्ट अभी मैंने इससे पहले बताया कि रक्तचाप में जब व्यक्ति क्रोध, भय तथा हर्ष की अवस्था में होता है तो बीपी उसका बढ़ जाता है। शोक और दुख में जो है बीपी उसका लो हो जाता है। ब्लड प्रेशर को कैसे नापते हैं?
स्फिग्मोमैनोमीटर से नापा जाता है। ठीक है, तो ब्लड प्रेशर के आधार पर हुआ। अब व्यक्ति का क्या है, आगे अगर हम बात करें तो रक्त में जो है रासायनिक परिवर्तन यानी केमिकल चेंजेस इन ब्लड, यानी कि संवेग की अवस्था में रक्त में रासायनिक तत्वों में भी परिवर्तन पाया जाता है। जैसे मान लीजिए इमोशंस में क्या होता है, जो एड्रीनिन है, जो कि एड्रिनल ग्लैंड से इसका स्राव होता है इस हार्मोन का, इसकी मात्रा अधिक हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप होता क्या है, व्यक्ति अपने आप में अधिक फुर्तीलापन तथा एनर्जेटिक महसूस करता है। ठीक है, सामान्यतः खून में चीनी की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे व्यक्ति को अतिरिक्त ऊर्जा मिलती है। फलस्वरूप वह किसी भी सांवेगिक परिस्थिति के साथ ठीक ढंग से समायोजन कर लेता है। ठीक है, आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए क्या है, किसी प्रकार के चोट आदि लगने से रक्त निकलने पर उसमें तीव्रता से जम जाने की प्रवृत्ति होती है। रक्त में सिम्पैथिन नामक रासायनिक तत्व की मात्रा भी संवेगावस्था में बढ़ जाती है, जिसका परिणाम यह होता है कि इमोशनल स्टिमुलस के हटने के कुछ समय बाद भी व्यक्ति में उत्तेजित अवस्था बनी रहती है। ठीक है, अब देखिए सांस की गति में भी परिवर्तन हो जाता है। कैसे? जैसे कुछ तो संवेग ऐसे होते हैं जिससे सांस की गति तीव्र हो जाती है तथा कुछ संवेग ऐसे होते हैं जिससे सांस की गति जो है धीमी हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, सांस की गति में हुए परिवर्तन को विशेष उपकरण जिसे न्यूमोग्राफ, देखिए यहाँ से इम्पोर्टेंट है कि सांस की गति में परिवर्तन को हम कैसे मेजर करते हैं, न्यूमोग्राफ, गैसोमीटर तथा बॉडी प्लेथिस्मोग्राफ आदि के द्वारा हम लोग इमोशंस को माप लेते हैं सांस की गति में परिवर्तन के आधार पर। ठीक है, यानी कि क्या है, अगर कार्य करते समय सांस की गति तेज हो जाती है, आश्चर्य की स्थिति में सांस की गति तेज परंतु अनियमित होती है। देखिए मानसिक कार्य करते समय सांस की गति तेज हो जाती है। ठीक है, आश्चर्य की स्थिति में सांस की गति तेज परंतु अनियमित होती है। दुख, मंदता और मानसिक संघर्ष की स्थिति में कुछ लोगों ने, जैसे गिलफर्ड हैं तथा सिल्वरमैन ने, उन्होंने कहा कि सांस की गति धीमी होती पाई गई है। यानी देखिए दो कंडीशन है, तीन कंडीशन है। सबसे पहला कि मानसिक कार्य करते समय सांस की गति तेज हो जाती है, यानी अगर कोई आप मेंटल वर्क कर रहे हैं। दूसरा है अगर आप सरप्राइज हो गए हैं तो सांस की गति तेज लेकिन अनियमित हो जाती है। और अगर आप जो है दुख या डिप्रेशन में हैं या किसी मानसिक संघर्ष की स्थिति में हैं तो आपकी सांस की गति जो है धीमी हो जाती है। अब हृदय परिवर्तन के आधार पर देखें तो क्या है, कुछ संवेग ऐसे होते हैं जिनमें हृदय की गति बढ़ जाती है, फलस्वरूप नाड़ी की गति भी बढ़ जाती है। ठीक है, तो इसमें होता क्या है देखिए, जैसा कि लेफ्रेंकोइस के अनुसार क्रोध तथा प्यार की अवस्था में हृदय की गति बढ़ जाती है, यानी कि एंग्री तथा प्यार की अवस्था में हार्ट बीट जो है बढ़ जाती है। ठीक है, एकमैन ने भी एक अध्ययन किया है, उन्होंने बताया चिंता की स्थिति में भी हृदय की गति तीव्र हो जाती है। यानी ये तीन चीज़ें याद रखिएगा, अगर जो है एंग्री यानी क्रोध, प्यार और चिंता की स्थिति में हार्ट बीट जो है बढ़ जाती है, हृदय की गति जो है तीव्र हो जाती है। अब देखिए अगला है पाचन क्रिया में परिवर्तन के आधार पर। तो इसमें क्या होता है, संवेग की अवस्था में प्राणी की पाचन क्रिया में भी परिवर्तन हो जाता है। जैसे मान लीजिए क्या है, जैसे व्यक्ति के अंदर तीव्र संवेग जैसे भय यानी डरा हुआ है, क्रोध गुस्सा है या चिंता है, इन तीनों कंडीशन में देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइंस चल रही हैं, प्लीज़ इसे ध्यान से नोट कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस अवस्था में व्यक्ति की पाचन क्रिया बहुत धीमी हो जाती है, संवेग की किस अवस्था में, तो भय, क्रोध, चिंता यानी कि फियर, एंगर और चिंता में पाचन क्रिया बहुत धीमी हो जाती है। ठीक है, आगे अगर हम बात करें तो यहाँ देखिए संवेगात्मक उत्तेजना में मलाशय तथा बृहदांत्र के कार्यों में भी काफ़ी परिवर्तन आता है। इन अंगों की क्रियाएं या तो काफ़ी बढ़ जाती हैं या काफ़ी घट जाती हैं। यानी कि संवेग की तीव्रता के आधार पर व्यक्ति में या तो कॉन्स्टिपेशन हो जाता है या लूज मोशन होने लगते हैं। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि जो बच्चे होते हैं जब परीक्षा के समय जो होते हैं उनकी इमोशनल एक्साइटमेंट काफ़ी अधिक हो जाती है, इससे क्या होती है उन्हें लूज मोशन होने लगते हैं, वो डायरिया के शिकार हो जाते हैं। अब आगे अगर हम बात करें तो चेंजेस इन ग्लैंडुलर सेक्रेशंस यानी कि ग्रंथि स्राव में परिवर्तन कैसे होता है, तो जैसा हम बात करें तो संवेग में अन्य ग्रंथियों के अलावा दो ग्रंथियों से निकलने वाले स्रावों में महत्वपूर्ण परिवर्तन आते हैं। देखिए इमोशंस में दो ग्रंथियां बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन लाती हैं, सबसे पहले सेलेवरी ग्लैंड तथा दूसरी है एड्रीनल ग्लैंड, है ना, यानी कि लार ग्रंथि और एड्रीनल ग्रंथि। लार ग्रंथि देखिए क्या है, लार ग्रंथि एक तरीके का बहिस्रावी ग्रंथि यानी एक्सोक्राइन ग्लैंड है तथा एड्रीनल ग्लैंड क्या है, अंतःस्रावी ग्रंथि है। ठीक है, अब आगे अगर हम बात करें तो देखिए क्या है कि तीव्र संवेग की स्थिति में व्यक्ति की लार ग्रंथि में स्राव कम मिलता है। यानी अगर व्यक्ति बहुत ज़्यादा इमोशंस उसके अंदर बहुत ज़्यादा हैं तो उसका जो सेलेवरी ग्लैंड है उसमें सेक्रेशन कम होगा। फलतः होता क्या है, उसका मुंह के भीतर सूखा सूखा अनुभव होता है, यानी मुंह सूखने लगता है। यही कारण है कि एक डरे हुए वक्ता पर का मुंह तुरंत सूखने लगता है तथा उसे महसूस होता है कि उसकी जीभ लकड़ी का एक छोटा एवं भारी कुंदा है। संवेग की स्थिति में एड्रिनल ग्लैंड से एड्रीनेलिन काफ़ी निकलता है जो रक्त में मिलकर व्यक्ति में महत्वपूर्ण परिवर्तन लाता है। कौन कौन से परिवर्तन लाता है देखिए यहाँ पर, एड्रीनिन के खून में मिलने से शरीर की वॉलंटरी मसल्स में कंपन बढ़ जाता है तथा इनवॉलंटरी मसल्स जो हैं आराम की स्थिति में आ जाती हैं। व्यक्ति में थकान कम तथा देरी से महसूस होती है। आगे क्या है, शरीर में खून का डिस्ट्रीब्यूशन परिवर्तित हो जाता है, यानी कि ऐच्छिक मांसपेशियों में खून की आपूर्ति अधिक तथा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में खून की आपूर्ति कम हो जाती है।
एड्रेनलिन के खून में मिलने से रक्तचाप में वृद्धि तथा रक्त में ग्लूकोज के स्तर में भी वृद्धि हो जाती है, यानी बीपी बढ़ जाता है और ग्लूकोज लेवल भी बढ़ जाता है, ठीक है, और आरबीसीज भी बढ़ जाता है। खून में एड्रेनलिन की मात्रा अधिक होने से शरीर के बाहर रक्त निकलने पर रक्त के में जमने की प्रवृत्ति अधिक बढ़ जाती है, ठीक है। आगे क्या है, एड्रेनलिन के खून में मिलने से फेफड़े में ऑक्सीजन ग्रहण करने वाली कोशिकाएं अधिक सक्रिय हो जाती हैं। तो ये सारी चेंजेस होते हैं, ग्रंथि स्राव में परिवर्तन ये सारे होते हैं। आगे है देखिए, आँख की पुतली की अनुक्रिया में भी परिवर्तन होता है। इसमें क्या होता है, ये ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के नियंत्रण में होता है, जो हमारी आँख की पुतलियों का फैलना और वो है। तो देखिए क्या है, तीव्र संवेग में आँख की जो परितारिका है उसमें फैलाव आता है, ठीक है, और दुख तथा विरक्ति में आँख की परितारिका में सिकुड़न आता है, ठीक है, यद्यपि इसे मापना कठिन है। अब आगे देखिए क्या है, मस्तिष्क तरंगों में क्या परिवर्तन होते हैं। तो मस्तिष्क तरंगों की बात करें तो सबसे पहले हम लोग मस्तिष्क तरंगों को मापते कैसे हैं, इलेक्ट्रो एसेंसेफेलोग्राम के द्वारा या ईईजी के द्वारा। ब्रेन वेव्स अभी मैंने जस्ट लास्ट क्लास में डिस्कस किया ही था ही, जिसमें दो वेव्स जनरेट होती हैं, एक है अल्फा वेव्स, ठीक है, यानी कि जब व्यक्ति सामान्य अवस्था में होता है तो उसमें एक अल्फा वेव जनरेट होती है जिसका जो फ्रीक्वेंसी है ये हाई एम्पलीट्यूड वाली तरंग होती है और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है 8 से 12 होती हैं, ठीक है, यानी कि जब व्यक्ति आराम की अवस्था में होता है। लेकिन जब व्यक्ति संवेगात्मक उत्तेजन की स्थिति में होता है तो उसमें ब्रेन वेव बनती हैं, कौन सी, बीटा वेव कहते हैं जिसे हम लोग। बीटा वेव की जो ऊंचाई होती है शॉर्ट एम्पलीट्यूड का होता है और इसकी जो बारंबारता है 18 से 30 होती है। ये लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, तो एक बार देख भी लीजिएगा उसे। यानी कि क्या है, जब व्यक्ति अधिक उत्तेजित होता है तो अल्फा तरंग की जगह पर बीटा तरंग बनना प्रारंभ हो जाती हैं, ठीक है। अब देखिए इसी के आधार पर एक थ्योरी भी हम लोगों ने संवेग की पढ़ी थी, संवेग का क्रियाशीलता सिद्धांत, यानी कि एक्टिवेशन थ्योरी ऑफ इमोशंस। तो इसको भी मैंने डिस्कस कर लिया है लास्ट क्लासेस में, तो आप एक बार जाकर इसको वहाँ से गो थ्रू करके चेक कर लीजिएगा। अब अगर हम बात करें अगला टॉपिक जो है संवेग का जैविक आधार क्या है, यानी कि मनोवैज्ञानिकों ने संवेग की उत्पत्ति में अन्य बातों के अलावा जैविक कारकों के महत्व पर भी बल डाला है। अब जैविक कारक यानी बायोलॉजिकल फैक्टर्स कौन कौन से हैं। सबसे पहला संवेग में जो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम है उसका क्या रोल है, और दूसरा ब्रेन का क्या रोल है संवेग में। अब आगे अगर हम बात करें ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का क्या रोल है, तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, देखिए क्या है, जो तंत्रिका तंत्र है हमारा, इसको हम लोग दो भागों में बांटते हैं, एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम। ठीक है, अब इसमें देखिए क्या है, इसमें से जहाँ तक सेंट्रल नर्वस सिस्टम का संबंध है, इसका प्रमुख कार्य शरीर के भीतरी अंगों, देखिए ये ध्यान से समझिएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम या CNS का क्या काम है, इसका प्रमुख कार्य शरीर के भीतरी अंगों जैसे हृदय, हार्ट, फेफड़ा, लंग्स और एंडोक्राइन ग्लैंड्स, किडनी यानी कि वृक्क आदि के कार्यों को संचालित करने में सुचारू रूप से मदद करना होता है। ठीक है, इन अंगों द्वारा संवेग की उत्पत्ति में सीधा योगदान होता है, यानी ये संवेग की उत्पत्ति में डायरेक्ट जो है पार्टिसिपेट करते हैं। अतः हम क्या कह सकते हैं कि संवेग में स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का योगदान काफ़ी अधिक होता है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के भी देखिए दो भाग हैं, एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और दूसरा है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। ठीक है, सामान्यतः जो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है उसके क्रियाशील होने से व्यक्ति के शरीर की जो ऊर्जा होती है इस तरह से उत्तेजित हो जाती है कि व्यक्ति संवेगशील एवं संकटकालीन परिस्थितियों में अपने आप को समायोजित कर लेता है। यानी कि जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो व्यक्ति को एक्टिवेट कर देता है और उसे ऊर्जावान बना देता है ताकि वह हर परिस्थिति में, किसी परिस्थिति में उससे निपट सके। ठीक है, इस तरह से तंत्र के क्रियाशील होने से व्यक्ति के भीतरी अंगों के कार्य में इस तरह का परिवर्तन होने लगता है कि वह आसानी से उत्पन्न सांवेगिक अवस्था के साथ अपने आप को संयोजित या समायोजित कर लेता है। और देखिए इसके जस्ट उलट होता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, यानी जब व्यक्ति एकदम क्रियाशील हो जाता है तो वापस उसे प्रीवियस स्टेट में लाने का काम कौन करता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। यानी कि क्रियाशील होने से, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के क्रियाशील होने से व्यक्ति जो है एकदम शांत हो जाता है, संवेग की मात्रा कमने लगती है। तो यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है कि जब व्यक्ति का सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है तो व्यक्ति में उत्तेजन की अवस्था या संवेग की अवस्था क्या होती है, तीव्र या कम? तो तीव्र होती है। ठीक है, लेकिन पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जब व्यक्ति का एक्टिवेट हो जाता है तो संवेग की अवस्था कम होने लगती है। यहाँ से ये क्वेश्चन बन सकता है। अब देखिए क्या है, इन दोनों का जो है लगभग परस्पर विरोधी कार्य होता है। ठीक है, अब अगर हम बात करें जैसे सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की यहाँ पर बात करें तो देखिए सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का महत्व क्यों है, क्योंकि ये बीपी बढ़ा देता है, हार्ट रेट बढ़ा देता है, सांस की गति को तीव्र कर देता है, आंख की पुतली फैल जाती है, पसीना ग्रंथि की क्रिया तीव्र हो जाती है यानी पसीना ज़्यादा निकलने लगता है, लार ग्रंथि की क्रियाशीलता को कम कर देता है यानी लार कम निकलता है और बलगम भी कम निकलता है तो मुंह सूखने लगता है। रक्त में ग्लूकोज लेवल को ये बढ़ा देता है जिससे इंटरनल एनर्जी प्राप्त होती है, है ना। आंतों तथा पेट में खून की आपूर्ति को कम कर देता है जिससे क्या होता है, इन अंगों में कम तथा मस्तिष्क एवं मांसपेशियों में विशेषकर धारीदार मांसपेशियों में खून की जो सप्लाई है बढ़ जाती है, त्वचा पर के बाल खड़े हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के एक्टिवेट हो जाने से, और इसका जस्ट उलट होता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के एक्टिवेट हो जाने से। ठीक है, अब आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए यही लिखा हुआ है कि ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का दूसरा महत्वपूर्ण तंत्र उप अनुकंपी तंत्रिका तंत्र है, जिसके क्रियाशील होने पर व्यक्ति सामान्य अवस्था में लौट आता है। ठीक है, यहाँ पर यही लिखा है, यानी कि हार्ट रेट धीमा हो जाता है, बीपी लो हो जाता है, मांसपेशियों में खून की आपूर्ति कम होकर पाचन तंत्रों में खून की आपूर्ति जो है बढ़ जाती है। तो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। ठीक है, अब आगे अगर हम बात करें तो ब्रेन का क्या महत्व है संवेग में, ब्रेन कैसे जो है कि इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो देखिए क्या है, संवेग में सिर्फ ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम ही नहीं बल्कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी क्रियाशील होता है और महत्वपूर्ण कार्य करता है। जैसे देखिए मैकलिन क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए जैसे मैकलिन कहते हैं कि एक ब्रेन में एक त्रिएक मस्तिष्क परिकल्पना यानी ट्राइन ब्रेन हाइपोथेसिस, ये पूछा जा सकता है कि who gave triune brain hypothesis, तो इसका आंसर होगा मैकलिन। इन्होंने ट्राइन ब्रेन हाइपोथेसिस दी, जिसमें इन्होंने क्या बताया कि रेप्टिलियन, जिनके अनुसार रेप्टिलियन मस्तिष्क अर्थात मस्तिष्क स्तंभ, जिसे हम लोग ब्रेन स्टेम भी कहते हैं रेप्टिलियन ब्रेन को, का हिस्सा द्वारा मौलिक जैविक कार्य जैसे भोजन करना, यौन क्रियाएं आदि संपन्न होते हैं। यानी रेप्टिलियन ब्रेन के द्वारा भोजन करना और यौन क्रियाएं आदि संपन्न होते हैं। अब आगे है पैलियोमैमेलियन ब्रेन के द्वारा, या जिसे हम लिम्बिक सिस्टम कहते हैं। देखिए ये नाम दोनों याद रखिएगा, जैसे ब्रेन स्टेम को हम लोग रेप्टिलियन ब्रेन भी कहते हैं और ये भोजन करना और यौन क्रियाएं आदि संपन्न होता है ये दिखाता है। अगला है पैलियोमैमेलियन ब्रेन, जिसे हम लोग लिम्बिक सिस्टम भी कहते हैं, ये जो है सोशल फीलिंग्स का नियंत्रण करता है। तथा लास्ट है आपका नियोमैमेलियन ब्रेन, या जिसे हम लोग न्यूअर सेरेब्रल कॉर्टेक्स भी कहते हैं। इसके द्वारा मात्र वैसे संवेग की उत्पत्ति होती है जिससे कुछ दिशा निर्देश या नियंत्रण की प्रक्रियाएं व्यक्ति कर पाता है। यानी मस्तिष्क का यह ट्राइपैर्टाइट पार्टीशन को अभी पूर्ण मान्यता नहीं मिली, परंतु निश्चित रूप से हम संवेग में देखते हैं कि ये महत्वपूर्ण भूमिका जो है निभाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने ब्रेन का चित्र भी दे रखा है। देखिए जैसे सेरेब्रल कॉर्टेक्स है आपका, ये थिंकिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। लिम्बिक सिस्टम जो है ये ओवरऑल फीलिंग्स जो है आपकी लिम्बिक सिस्टम से गवर्न होती हैं, यानी इमोशंस। फीलिंग का मतलब क्या है? इमोशंस। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। जो आपका लिम्बिक सिस्टम होता है वो इमोशंस के लिए पूर्णतः जिम्मेदार होता है, जिसमें आपका हाइपोथैलेमस भी आ जाता है, ठीक है, एमिगडाला भी आ जाता है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। ठीक है, आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर हाइपोथैलेमस, थैलेमस, हिप्पोकैम्पस, एमिगडाला, और पिट्यूटरी ग्लैंड, जो लिम्बिक सिस्टम है, इन सब का एक समूह है। तो ये सारी चीज़ें मिलकर जो है फीलिंग्स या इमोशंस को जनरेट करती हैं, ठीक है। तो ये है। तो देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि फीलिंग्स के लिए शरीर का कौन कौन सा जो है पार्ट रिस्पॉन्सिबल होता है, बॉडी, माफ़ कीजिएगा ब्रेन का, तो हाइपोथैलेमस है, यानी आपका पूरा लिम्बिक सिस्टम। अब आगे अगर हम बात करें तो हैरिंगटन ने जैसे कहते हैं कि जो राइट सेरेब्रल हेमिस्फीयर है इसकी भूमिका सांवेगिक अनुभूतियों में काफ़ी होती है, यानी कि जो हमारा दायां प्रमस्तिष्कीय गोलार्ध है वह सांवेगिक अनुभूतियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जो है रोल प्ले करता है, ठीक है। एक ये इंपॉर्टेंट लाइन है यहाँ पर। आगे देखिए क्या है, गोलार्धों के अग्रवर्ती या एंटीरियर रीजन का संबंध मूलतः संवेग की कर्षण शक्ति अर्थात सुखद दुखद बीमा से, जबकि उत्तरकालीन क्षेत्र का संबंध अराउजल अर्थात संवेग की तीव्रता से होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। यानी कि अगर हम बात करें तो मस्तिष्क के खास खास हिस्सों के महत्व को संवेग में मनोवैज्ञानिकों द्वारा काफ़ी बल डाला गया है। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा कि हाइपोथैलेमस क्या है, क्या काम करता है। तो अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, पॉइंट नंबर जो बी है यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। एक प्रयोग किया गया जिसमें कुछ पशुओं प्रयोग किया गया जिसमें ये देखा गया कि भिन्न प्रकार के संवेग जैसे क्रोध, डर और चिड़चिड़ापन, आक्रमणशीलता आदि होते देखे गए। कब देखे गए? जब हाइपोथैलेमस या सचमुच में संवेग का मुख्य केंद्र है इसे उत्तेजित किया गया तो, ठीक है, यानी कि जब हाइपोथैलेमस को उत्तेजित किया गया तो ये सारे जो है एक्शन होते हुए हमें देखे गए मनोवैज्ञानिकों के द्वारा। तो यहाँ पर ये एक और फिगर मैंने डिस्कस किया है। देखिए लिम्बिक सिस्टम जो है, लिम्बिक सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मूड पर, फीलिंग्स पर। इसमें देखिए क्या है, हाइपोथैलेमस ये क्या करता है, it controls autonomic functions like sweating, यानी हाइपोथैलेमस का देखिए रोल देखिए फीलिंग्स में क्या है, हमारे संवेग में हाइपोथैलेमस का रोल क्या है, ये स्वीटिंग यानी कि पसीना निकलना, हार्ट रेट, ब्रीदिंग और स्लीपिंग, इन सबको क्या है कंट्रोल करता है, हाइपोथैलेमस का काम है। हिप्पोकैम्पस क्या करता है, remind us which courses of action lead to outcomes, ठीक है, यानी कि हमें कौन सा एक्शन जो है होने वाला है या होगा, या मूड हमारा क्या होगा, मूड के साथ क्या मैचिंग होगी उसको करता है, ठीक है। It has been shown to be struck in people prone to depression. अब एमिगडाला की बात करें तो एमिगडाला का मैंने शुरुआत में ही बता दिया था कि amygdala attach emotional significance to events and memories. Amygdala he responsible होता है संवेग को रूप देने के लिए, ठीक है। एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं मंकीज़ के ऊपर और उसमें ये बात निकल कर सामने आई है। अब आगे अगर हम बात करें तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स का क्या रोल है वो मैंने शुरुआत में ही बता दिया था अभी जस्ट फिगर में, ठीक है। तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स के बाद है आपका लिम्बिक सिस्टम। लिम्बिक सिस्टम भी मैंने आपको बता दिया अभी जस्ट। लिम्बिक सिस्टम में क्या क्या चीज़ें हैं, हिप्पोकैम्पस है, एमिगडाला है, मैंने आपको फिगर में दिखाया, सेप्टम, हाइपोथैलेमस और मैमिलरी बॉडीज़ तथा फोनिक्स, ठीक है, आदि को मोटे तौर पर हम लोग लिम्बिक सिस्टम कहते हैं। तो देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पूछा जा सकता है कि लिम्बिक सिस्टम में क्या क्या चीज़ें आती हैं। तो लिम्बिक सिस्टम में आते हैं hippocampus, amygdala, septum, hypothalamus, mammillary gland और फोनिक्स, ठीक है। ये सब मिलके क्या बनते हैं, लिम्बिक सिस्टम बनाते हैं। अब आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक फिगर मैंने और लिया है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि कौन कौन सा जो ब्रेन का हिस्सा है किस किस कार्य के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। और फिगर को थोड़ा सा मैं छोटा करके यहाँ पर इस पूरे मैटर को भी आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा आखिर क्या है कैसे है, और जो ना समझ में आए मुझसे पूछ लीजिएगा। आगे अगर हम बात करें, देखिए क्या है, एमिगडाला के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। एमिगडाला क्या है, अगर कुछ अध्ययन ऐसे हुए हैं जिसमें क्या है, एमिगडाला को उत्तेजित करने से प्रयोज्यों में क्रोध संवेग की प्रबलता देखी गई। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लिम्बिक सिस्टम के किस हिस्से को उत्तेजित करने से क्रोध की तीव्रता या प्रबलता देखी गई, तो ये है एमिगडाला, ठीक है, एमिगडाला। आगे अगर हम बात करें तो एमिगडाला को उत्तेजित न कर कर अगर क्षतिग्रस्त कर दिया जाए तो ऐसे पशु क्या है, सांवेगिक रूप से शांत एवं अत्यधिक आज्ञाधीन हो जाते हैं, ऐसा प्रयोगों के द्वारा पता चला है, तो ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। यानी आगे क्या है देखिए, जब एमिगडाला को क्षतिग्रस्त कर दिया जाता है तो इससे हाइपोथैलेमस एवं कॉर्टेक्स से आने वाले संवेदी सूचनाओं को संगठित करना संभव नहीं हो पाता है और तब इन पशुओं के लिए संवेग उत्पन्न करने वाले उद्दीपक अपना स्वाभाविक महत्व जो है खो देते हैं। अब आगे अगर हम बात करें, देखिए क्या है, कुछ अध्ययन ऐसे हैं जिनसे पता चलता है कि सबसे प्रबल सुखद केंद्र यानी प्रीडोमिनेंट प्लीजर सेंटर क्या कौन सा होता है, मेडियल अग्र मस्तिष्क बंडल यानी कि मीडियल फोरब्रेन बंडल है, जो हाइपोथैलेमस के पिछले भाग में अवस्थित होता है। मनुष्यों में भी समानांतर सुखद संवेग का केंद्र का पता चला है, ठीक है। जैसे कुछ रोगियों, खासकर मिर्गी के रोगियों के उपचार के दौरान यह पता चला है कि सेप्टम के पिछले भाग को उत्तेजित करने से ऐसे रोगियों में सुखद संवेग की उत्पत्ति होती है। तो निष्कर्ष रूप में अगर हम ये कह सकते हैं कि संवेग का एक स्पष्ट जैविक आधार होता है, क्योंकि संवेग में मस्तिष्क के भिन्न भिन्न अंगों जैसे स्वायत्त तंत्रिका तंत्र यानी autonomic nervous system, hypothalamus, cerebral cortex तथा लिम्बिक सिस्टम आदि का काफ़ी महत्व है, इसमें हाइपोथैलेमस का महत्व मनोवैज्ञानिकों की नज़र में काफ़ी अत्यधिक है। जैसा कि मैंने बताया था, हाइपोथैलेमस का महत्व जो है मनोवैज्ञानिकों की नज़रों में काफ़ी अधिक है।
शायद यही कारण है कि इन लोगों ने संवेग की विशिष्ट व्याख्या करने के लिए एक विशेष सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, जिसे संवेग का हाइपोथैलेमिक थ्योरी भी कहा जाता है। इस थ्योरी को हम लोग थ्योरीज ऑफ इमोशंस में पढ़ भी चुके हैं। अब लास्ट पॉइंट है आज का कि इमोशंस और कॉग्निशन में क्या संबंध है। जैसा कि शुरुआत में मैंने कहा था कि आज इमोशंस को पूरा कंप्लीट कर लेंगे, तो ये लास्ट टॉपिक है। देखिए, संज्ञान पर सबसे पहले हम देखेंगे संज्ञान पर संवेग का क्या प्रभाव पड़ता है। Impact of emotion upon cognition, IEUC, यानी impact of emotion upon cognition. तो देखिए क्या है, दिन प्रतिदिन की अनुभूतियाँ यह साक्ष्य देती हैं कि व्यक्ति का जो वर्तमान, जो प्रेजेंट सांवेगिक और भावात्मक स्थिति है, उसके चिंतन एवं प्रत्यक्षण को प्रभावित करती हैं, यानी कि उसकी थिंकिंग और परसेप्शन को प्रभावित करती हैं वर्तमान इमोशनल फीलिंग्स। ठीक है, इस जिससे हमें क्या पता चलता है कि इस तथ्य की संपुष्टि होती है। यानी देखिए क्या है, जब व्यक्तियों में धनात्मक भाव होते हैं तो वे अस्पष्ट उद्दीपकों का प्रत्यक्षण एवं उसका मूल्यांकन अधिक अनुकूल ढंग से कर लेते हैं। यानी अगर आपके अंदर पॉजिटिविटी है तो अगर आपके सामने कोई टफ चीज़ भी रखी जा रही है तो आप उसको बहुत ही आसानी से परसेप्ट कर लेते हैं। यानी कि धनात्मक मनोदशा की स्थिति में होने पर जो है आप जो है अनुकूल रेटिंग करते हैं या फिर उस किसी भी समस्या को जो है आसानी से टैकल कर लेते हैं। लेकिन अगर आप नेगेटिव मोड में होते हैं तो वो समस्या आपके लिए और भी बड़ी समस्या खड़ी कर देती है। अब अगर हम बात करें तो जो पॉजिटिव फीलिंग वाले लोग होते हैं उनके अंदर और क्या क्या गुण पाए जाते हैं या और क्या क्या चीज़ें उनकी इम्प्रूव हो जाती हैं। सबसे पहले उनकी मेमोरी इम्प्रूव होती है, वो क्रिएटिव हो जाते हैं और अधिक जोखिमपूर्ण व्यवहार या रिस्क टेकिंग बिहेवियर के लिए एक्टिव हो जाते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलता है। अब अगर हम बात करें संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का संवेग पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि कॉग्निटिव कह लीजिए cognitive processes, impact of cognitive process upon emotion. तो इसका सिंपल सा एग्जांपल बताऊंगा, आप खुद समझ जाएंगे। देखिए, संज्ञान के माध्यम से व्यक्ति संवेग उत्पन्न करने वाली घटनाओं या उद्दीपकों की व्याख्या भिन्न भिन्न ढंग से कर पाता है, जिससे संवेग प्रभावित होता है। जैसे मान लीजिए कि किसी व्यक्ति से दूरभाष से आप बातचीत, यानी कि आप अपने फ्रेंड से टेलीफोन के द्वारा बातचीत कर रहे हैं और अचानक जो है आपका फ़ोन जो है कट हो गया। ठीक है, मान लीजिए कोई खास फ्रेंड है, आप बात कर रहे थे और अचानक से आपका फ़ोन कट हो गया, तो आप तो इधर हैं और दूसरा आदमी इधर है, तो आप ये सोचेंगे, यानी आपके अंदर बहुत तरह तरह के भाव आएंगे। सबसे पहला भाव आएगा कि उस आपके मन में ये आएगा कि उस व्यक्ति को मुझसे बात करने का मन नहीं होगा, इसलिए उसने जो है मेरा फ़ोन कट कर दिया। एक सबसे मोस्ट प्रोबेबल चांस ये आता है कि उसने जानबूझ के फ़ोन को कट कर दिया। दूसरा कारण क्या हो सकता है आप ये सोचेंगे कि हो सकता है नेटवर्क ना रहा हो इसलिए फ़ोन कट गया हो। तो अब पहली स्थिति देखिए, पहली स्थिति में क्या है, जब आप ये सोचेंगे कि उसने जानबूझ के फ़ोन कट कर दिया तो आपके अंदर क्या आएगा, गुस्से का भाव जनरेट होगा। यानी देखिए क्या है, आपने संज्ञान के द्वारा ये सोचा कि उस व्यक्ति ने फ़ोन जानबूझ के कट कर दिया और इससे आपके अंदर कौन सा इमोशन जाएगा, गुस्से का। लेकिन वहीं आप दूसरी तरफ आप पॉजिटिव सोच रहे हैं कि हाँ हो सकता है नेटवर्क इश्यू की वजह से फ़ोन कट गया हो, तो आपको गुस्सा नहीं होंगे, आप शांत रहेंगे, शांत चित्त रहेंगे, यानी आपका इमोशंस चेंज नहीं होंगे, आप नॉर्मल रहेंगे। ठीक है, तो ये था संवेग का संज्ञान का संवेग पर प्रभाव और संवेग का संज्ञान पर प्रभाव। तो आज हम लोगों ने इस पूरे टॉपिक को डिस्कस कर लिया है, इमोशंस को। तो आज हम इस चैप्टर को अब क्लोज करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक में अब हम लोग पढ़ेंगे परसेप्शन। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर इससे रिलेटेड किसी प्रकार की कोई कन्फ्यूज़न है तो मुझसे कमेंट के द्वारा ज़रूर पूछिए। और साथ ही साथ अगर आप UGC NET paper first, paper 2 education, साथ ही साथ PGT psychology और असिस्टेंट प्रोफेसर या किसी प्रकार की रेगुलर जॉब्स और PGT notification पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।